ये तस्वीरें दिसंबर 2015 की हैं, जब हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन में भाग लेने के लिए भारतीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज पाकिस्तान के इस्लामाबाद पहुँची थीं। इस दौरान दोनों देशों के बीच उम्मीदों के नए रास्ते खुले थे। उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लाहौर यात्रा ने उम्मीदों के इन पंखों को नई परवाज दी थी। लेकिन हार्ट ऑफ एशिया का ये सफर अब अमृतसर आ पहुँचा है। लेकिन इस बीच पठानकोट, उड़ी और नगरोटा जैसे आघात हैं तो आतंक को पालने पोसने का धब्बा भी पड़ोसी देश अपने ऊपर ढो रहा है। अगले दो दिन अमृतसर में हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन होने जा रहा है, लेकिन कहा जा रहा है कि भारत पाक के बीच मौजूदा हालात और विशेषकर नगरोटा हमले के बाद आतंकवाद का मुद्दा हावी हो सकता है।
आतंकवाद को लेकर एक ड्राफ्ट प्रपोजल अफगानिस्तान ने पेश करा है। इस ड्राफ्ट प्रपोजल में वो सब मुल्क जो टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं उनको आड़े हाथों लिया जाएगा।
वहीं सम्मेलन में भागीदारी के लिए पाकिस्तान के प्रतिनिधि और पाक के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज भी रविवार को अमृतसर में होंगे। हालाँकि बुधवार को ही भारत ने साफ कर दिया कि उसकी रणनीति सीमा पार आतंकवाद को अपनी कूटनीति का हिस्सा बनाने वाले देशों के खिलाफ सख्ती की होगी और द्विपक्षीय वार्ता की कोई संभावना नहीं है।
India has always been open to talks, but obviously it cannot be that talks take place in an atmosphere of continued terrorism. India will never accept continued terrorism as the new normal of the bilateral relationship.
Amritsar पूरी तरह से तैयार है तीन और चार दिसंबर को होने वाले हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन के आयोजन के लिए। अफगानिस्तान की शांति प्रक्रिया, विकास की कोशिशें, आर्थिक समृद्धि पर जहाँ जोर होगा, वहीं दक्षिण एशिया में आतंकवाद और विकास की प्रक्रिया के साथ साथ क्षेत्रीय संपन्नता के रास्ते भी एजेंडे में होंगे। और यही कारण है कि अफगानिस्तान के पुनर्गठन के उद्देश्य से दुनिया के 40 प्रमुख देशों की बैठक भी होगी। सम्मेलन के उद्घाटन सत्र में जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अफगानिस्तान के राष्ट्रपति भी मौजूद होंगे। हार्ट ऑफ एशिया इनिशिएटिव की शुरुआत साल 2011 में इस्तांबुल में हुई थी, जिसके केंद्र में ही अफगानिस्तान को लेकर क्षेत्रीय सहयोग को आगे बढ़ाना था। संभावना जताई जा रही है कि सम्मेलन के अंत में जारी होने वाले अमृतसर घोषणा पत्र में उन देशों की निंदा की जाएगी जो आतंक को प्रायोजित और समर्थन देने में लगे हैं। वहीं सम्मेलन में सुरक्षा व्यवस्था की पुख्ता व्यवस्था की गई है, जिसमें अर्धसैनिक बलों की छह कंपनियों के अलावा स्थानीय पुलिस भी चप्पे चप्पे पर नजर रख रही है। अमृतसर से सिद्धांत सिब्बल और अमृतपाल सिंह के साथ news night desk, DD news.
Pakistan पर अब अमेरिका भरोसा नहीं करता। अमेरिका में लगातार ये भावना बढ़ रही है, भले ही पाकिस्तान इस बाबत कोई भी दावे करता रहे। अमेरिका ने एक बार फिर पाक के दावे की पोल खोली है।
पिछले दिनों एक खबर आई, जिसमें पाकिस्तान के हवाले से कहा गया कि पाक प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ और अमेरिका के निर्वाचित राष्ट्रपति ट्रंप के बीच फ़ोन पर बातचीत हुई है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से दावा किया गया था कि वो पाकिस्तान के दौरे पर आना चाहेंगे और पाकिस्तान का दावा ये भी था कि नवनिर्वाचित राष्ट्रपति ट्रंप ने प्रधानमंत्री शरीफ की भरपूर तारीफ़ की है। लेकिन जब यही बात अमेरिकी व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव से पूछी गई तो कहा गया कि एक बात हमें पता होनी चाहिए कि जब अमेरिका के राष्ट्रपति कहीं के दौरे पर जाते हैं तो इसका देश की जनता तक बड़ा महत्वपूर्ण संदेश जाता है, खासकर पाकिस्तान के साथ, जिसके साथ हमारे संबंध कहीं ज़्यादा उलझे हुए हैं। अमेरिकी व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव जोश अर्नेस्ट ने साफ़ कहा है कि शरीफ और ट्रंप के बीच हुए फ़ोन कॉल की सत्यता और लहजे के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। इस मामले को उस वक्त और बल मिला जब अमेरिकी व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव की तरफ़ से कहा गया कि निवर्तमान अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने अपने कार्यकाल की शुरुआत में पाकिस्तान जाने की इच्छा जताई थी, लेकिन उस देश के साथ पेचीदा संबंधों के कारण वो ऐसा नहीं कर सके। उधर भारत ने भी खराब रिश्तों के लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा है कि पाकिस्तान को ये आत्मनिरीक्षण करना होगा कि दोनों पड़ोसियों के बीच तनाव क्यों है। एक निजी चैनल से बातचीत में जेटली ने कहा, सीमा पार तनाव से निपटने को लेकर भारत के रुख में बदलाव आया है, क्योंकि वो पाकिस्तान के आतंकवाद के निर्यात के कारण चुप रहकर बहुत सह चुका है। नई आम बात यह है कि भारत इस बात को स्वीकार नहीं करता कि पाकिस्तान आतंकवादियों को भेजना और भारत को चोट पहुंचाना जारी रख सकता है। यदि वो ऐसा करते हैं तो इसकी अपेक्षाकृत बहुत भारी कीमत चुकानी होगी। कुल मिलाकर भारत के साथ ही दुनिया के तमाम देश बार बार पाकिस्तान को आगाह कर रहे हैं, लेकिन पाक है कि मानता नहीं। News night desk, DD News.